जय हिंद मेरे प्यारे साथियों। दोस्तों हेडक्वार्टर सेंट्रल कमांड लखनऊ की तरफ से ग्रुप सी के पदों पर मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत में भर्ती आ गई है दोस्तों, जिसका कि नोटिफिकेशन भी रिलीज कर दिया गया है। पूरी तरीके से ये ग्रुप सी के पदों पर भर्ती आई है, जिसमें कि सफाई कर्मचारी, चौकीदार, वॉशरमैन, कुक और मैसेंजर जैसे पदों पर भर्ती आई है। पूरी तरीके से सेंट्रल गवर्नमेंट की भर्ती है दोस्तों। और देखिए इसका नोटिफिकेशन भी रिलीज कर दिया गया है। आप सभी लोग यहाँ पे नोटिफिकेशन का स्क्रीनशॉट देख सकते हो। अगर इसका नोटिफिकेशन आपको डिटेल से पढ़ना है तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल पे चले जाइएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, वहां से जाकर के आप लोग अच्छे तरीके से पढ़ सकते हो। अब यहाँ पे काफ़ी सारे बच्चे ये कहेंगे ना कि सर ये वैकेंसी जो है वो सरकारी रिजल्ट पर शो नहीं कर रहा है। तो दोस्तों मैं आपको पहले ही क्लियर कर देना चाहता हूँ कि ये जो वैकेंसी है ना, ये है पूरी तरीके से ऑफलाइन वैकेंसी। जी हाँ दोस्तों, ऑनलाइन इसका ऑनलाइन आवेदन नहीं होगा, ऑफलाइन जो है ये भर्ती आई हुई है, जिसके बारे में काफ़ी कम बच्चे जानते हैं। देखिए कौन कौन से लोग फॉर्म को फिल कर सकते हैं, क्या एज, सैलरी, सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है, सारा बेसिक डिटेल मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। वीडियो बिल्कुल इंफॉर्मेटिव होने वाला है, वीडियो को आप लोग बिल्कुल अंत तक वॉच कीजिएगा। और चैनल पे अगर आप सभी लोग पहली बार या फिर नए हो ना, तो प्लीज़ यार चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी प्रकार के गवर्नमेंट जॉब के मोर अपडेट के लिए। तो दोस्तों आइए बिना समय गवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हम बात कर रहे हैं army headquarter central command Lucknow की तरफ से जो ग्रुप सी के पदों पे भर्ती आई है। देखिए इसका अप्लाई डेट की अगर मैं बात करूंगा तो 4 नवंबर से लेकर के 3 दिसंबर के बीच में इसका आवेदन होगा, ठीक है ना। आवेदन पूरी तरीके से ऑफलाइन होगा दोस्तों, ये ऑनलाइन वैकेंसी नहीं है, जैसा कि मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ, इस चीज़ को आप लोग ध्यान दीजिएगा। एज क्राइटेरिया की अगर मैं बात करूंगा तो 18 साल से लेकर के 25 साल तक के जो कैंडिडेट हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। और एज में यहाँ पे छूट भी दिया जा रहा है। कितना छूट दिया जा रहा है तो एज में रिलैक्सेशन की बात करेंगे तो ओबीसी के कैंडिडेट को 3 साल और एससी एसटी के कैंडिडेट को यहाँ पे 5 साल का छूट दिया जा रहा है दोस्तों। और जो आपका एज काउंट होगा ना, वो काउंट होगा पूरी तरीके से 3 दिसंबर 2023 से एज काउंट हो, होगा। कहने का मतलब यह है कि 3 दिसंबर 2023 तक आपका मिनिमम एज 18 साल हो जाना चाहिए और 25 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं पदों के विवरण के बारे में कि कौन कौन से पदों पे भर्ती आई है। तो देखिए सफाई कर्मी की अगर मैं बात करूंगा दोस्तों तो सफाई कर्मी के पदों पे भर्ती आई है, जिसमें कि आपको सैलरी की अगर मैं बात करूंगा ना तो 18,000 से लेकर के 56,900 रुपये तक का सैलरी आपको दिया जाएगा। ये मान के चलिए कि जो इन हैंड सैलरी आपको दी जाएगी ना वो 25 के यानी कि 25,000 के आसपास जो है सैलरी दी जाएगी, क्योंकि ये दोस्तों इसमें महंगाई भत्ता, एचआर अलाउंस वगैरह सब कुछ इंक्लूड होकर के आपको दिया जाएगा। दूसरे नंबर की बात करेंगे तो चौकीदार के पदों पे भर्ती आई है, इसमें भी सैलरी आपका 18,000 से लेकर के 56,900 रुपये तक रहेगा। वॉशरमैन की बात करेंगे तो इसमें भी सेम सैलरी रहेगी दोस्तों। कुक की अगर मैं बात करूंगा, जिसे हम लोग हिंदी में रसोइया कहते हैं, इस पद पर भी भर्ती आई है। इसमें सैलरी आपको थोड़ा सा ज़्यादा देखने को मिलेगा। जो शुरुआती सैलरी रहेगी वो रहेगी 19,000 से लेकर के बासठ हज़ार दो सौ रुपये तक। और मैसेंजर की बात करेंगे दोस्तों तो मैसेंजर के पदों पर भी भर्ती आई है, इसमें सैलरी आपको अठारह हज़ार से लेकर के छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये के आसपास तक दिया जाएगा। देखिए दोस्तों, किस पते पर आपको जो है फॉर्म फिल करके भेजना है, कैसे भेजना है, किस प्रकार से फॉर्म को फिल करेंगे, किस प्रकार का मूल दस्तावेज क्या क्या लगेगा, सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। बस आप लोग वीडियो में बने रहिएगा। देखिए अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अब मैं आपको बता देना चाहता हूं कि फॉर्म को फिल करने के लिए कितना पैसा देना पड़ेगा। तो देखिए आप चाहे किसी भी कैटेगरी के अंतर्गत में हो, जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी, एक भी पैसा नहीं लगेगा, यानी कि बिल्कुल निःशुल्क आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हो। अब आप लोग में से काफ़ी लोग का सवाल ये होगा कि सर ये बताइए कि फॉर्म कहाँ मिलेगा। तो फॉर्म आपको मिलेगा मेरे टेलीग्राम चैनल पर। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, वहाँ चले जाइएगा। वहाँ पर मैंने इसका नोटिफिकेशन डाल दिया है। नोटिफिकेशन के नीचे ही इसका जो है फॉर्म दिया गया है, इसका प्रिंट आउट आप लोग निकाल सकते हो और वहां से आप लोग फॉर्म को फिल करके जिस पते पर मैं आपको बताऊंगा उस पते पर आपको भेजना है। ठीक है, वो मैं अभी आपको आगे बताऊंगा। योग्यता की मैं बात करूंगा तो सभी दसवीं पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। ऑल इंडिया के कैंडिडेट के लिए भर्ती है। ये सबसे बड़ी बात है जो दोस्तों कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट जो है इसमें अप्लाई कर सकते हैं, किसी प्रकार का कोई भी बाउंडेशन नहीं है। अप्लाई मोड पूरी तरीके से ऑफलाइन होगा। सिलेक्शन प्रोसेस की अगर मैं बात करूंगा तो इसमें एक रिटन टेस्ट होगा दोस्तों, उसके बाद स्किल टेस्ट होगा और अंत में आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में अगर सभी दस्तावेज आपके सही पाए जाते हैं तब जाकर के फाइनल आपको ज्वाइनिंग दी जाएगी। और दोस्तों ये पूरी तरीके से जो है ना ये परमानेंट भर्ती है, ठीक है ना, सरकारी जॉब है दोस्तों। ये मत समझ लीजिएगा कि चार साल वाला अग्निवीर के तहत में है, बिल्कुल भी नहीं, पूरी तरीके से परमानेंट भर्ती है और गवर्नमेंट जॉब है, ठीक है। आइए अब आगे बढ़ते हैं। पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं दोस्तों कि जो आप फॉर्म फिल करेंगे ना, जैसे कि सबसे पहले तो मैंने आपको बता दिया है कि फॉर्म कहाँ से मिलेगा आपको। फॉर्म को फिल करेंगे उसके बाद आपको दोस्तों क्या क्या जो है मूल दस्तावेज लगेगा पहले वो देख लीजिएगा, ठीक है ना। टेंथ का मार्कशीट सर्टिफिकेट आपका लगेगा, उसके अलावा कास्ट सर्टिफिकेट, कास्ट सर्टिफिकेट जो है अलग अलग कैटेगरी का होता है, जैसे कि ओबीसी का अलग होता है, एससी का अलग होता है, एसटी का अलग होता है, ईडब्ल्यूएस वालों का अलग होता है, तो कास्ट सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। उसके अलावा निवास प्रमाण पत्र लगेगा, आप जहां से भी मतलब कि बिलोंग करते हो वहां का परमानेंट निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए आपके पास, जिसे हम लोग अंग्रेजी में रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट बोलते हैं, वो होना चाहिए। आधार कार्ड और फोटो, इन सभी दस्तावेज का फोटो कॉपी यानी कि ज़ीरॉक्स कॉपी को लेकर के सबमिट करना है दोस्तों। फॉर्म फिल करना है। फॉर्म कहाँ से मिलेगा, आप मेरे टेलीग्राम चैनल पे चले जाइएगा, वहाँ से आपको फॉर्म मिल जाएगा, ठीक है ना। फॉर्म को फिल करने के बाद दोस्तों दो लिफाफे आपको लेना है, ठीक है ना। दो लिफाफे में होता क्या है, बेसिकली काफ़ी लोगों को फॉर्म फिल करने में दिक्कत होती है, कहते हैं कि सर नेम और एड्रेस क्या रहेगा। तो देखिए टू और एक होता है फ्रॉम, ठीक है ना। सही से आप लोग बिल्कुल ध्यान दीजिएगा। टू में दोस्तों उस एड्रेस को लिखना होता है जहां पर आपको भेजना होता है, यानी कि कहां भेजना होगा, तो इस पते पर आपको भेजना होगा, headquarter Madhya Bharat area signal, pin number नब्बे ग्यारह चौबीस। मैं फिर से एक बार एड्रेस को बता दे रहा हूं, हो सकता है तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो दोस्तों।
किस पते पर भेजना है? Headquarter Madhya Bharat, area signals, pin number नब्बे ग्यारह चौबीस, इस पते पर आपको भेजना है। जहां टू लिखा है वहां पर इस पते को लिखना है और फ्रॉम की जगह पर लिखना है आपको अपना नाम लिखना है, ठीक है ना। आपको अपना नाम पहले लिखना पड़ेगा, उसके बाद सन ऑफ यानी कि आपके पापा का जो भी नाम है वो लिखना पड़ेगा। उसके बाद आप अपना यहाँ पे एड्रेस जो है ज़रूर डाल दीजिएगा कि आप किस एड्रेस से बिलोंग करते हो वो एड्रेस डाल दीजिएगा। बाकी सारे मूल दस्तावेज जो है और वो जो फॉर्म जो मैंने आपको बताया है एप्लीकेशन फॉर्म, इसी के अंदर में डाल दीजिएगा। और सत्रह रुपये का एक लगता है डाक टिकट, ठीक है ना, जो कि आपको कहाँ से मिलेगा, डाकिया यानी कि पोस्ट ऑफिस चले जाइएगा, वहाँ से आपको मिल जाएगा। तो डाक टिकट चिपका करके आपको सिंपली जो है इस पते पर भेज देना है दोस्तों, उसके अलावा कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। वहाँ से एडमिट कार्ड आएगा दोस्तों। देखिए एडमिट कार्ड जब आएगा ना तो आपको एग्ज़ाम कहाँ देने जाना पड़ेगा ये देख लीजिए। तो एग्ज़ाम सेंटर जो होगा वो होगा मध्य प्रदेश के जबलपुर में। मध्य प्रदेश के जबलपुर में आपको एग्ज़ाम देने के लिए जाना पड़ेगा। काफ़ी सारे बच्चे ये भी कहेंगे कि सर ये बताइए कि एग्ज़ाम तो देने जाएंगे ठीक है, लेकिन क्या सिलेबस रहेगा। तो जिस प्रकार से दोस्तों आप एसएससी जीडी, एसएससी एमटीएस की तैयारी करते हो ना, सेम उसी प्रकार से क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, कोई हट करके नहीं पूछा जाएगा। क्योंकि Army में ये भर्ती आई है दोस्तों, तो सिंपल आपसे मैथ, रीजनिंग, जीके, जीएस और अंग्रेजी से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा। इसके अलावा हट करके आपसे क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। तो यही सारा सब कुछ जानकारी देना था दोस्तों। पूरी तरीके से ये ऑफलाइन वैकेंसी है, आप लोग इसे ऑनलाइन ढूंढने मत लग जाइएगा। फॉर्म कहाँ से मिलेगा वो भी मैंने आपको बता दिया है, किस प्रकार से आप ऑनलाइन सॉरी ऑफलाइन आवेदन करोगे वो भी मैंने आपको बता दिया है, मूल दस्तावेज क्या लगेगा, किस पते पर आपको भेजना है, सारा ए टू जेड जानकारी मैंने आपको दे दिया है। इसके अलावा भी अगर इस भर्ती के रिगार्डिंग में आपके पास कोई क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला है, आप कमेंट कर सकते हो, मैं उसका रिप्लाई भी दूंगा। बहुत अच्छी भर्ती आई है दोस्तों। इसका नोटिफिकेशन अगर आपको देखना है ना तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल पे चले जाइएगा, वहां पर आपको इसका नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। बाकी यही सारा सब कुछ जानकारी देना था। वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पे अगर आप सभी लोग पहली बार या फिर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा इसी प्रकार के गवर्नमेंट जॉब के मोर अपडेट के लिए। बाकी फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।